देखिए जी, आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं कि किस प्रकार से आप किसी भी एक single phase induction motor को चेंज ओवर स्विच की मदद से रिवर्स और फॉरवर्ड चला सकते हैं। इस वीडियो के अंदर आपको कंप्लीट wiring, connection और diagram के जरिए प्रैक्टिकली समझाया जाएगा। ये हमारे पास में एक थ्री एच पी का motor है, ये एक ट्वेंटी फाइव एम्पियर का changerover switch है। ये हमारे पास में एक थ्री एच पी का motor है, आपका अप टू मैक्सिमम एच पी हो सकता है। इस motor को दोस्तों हम changerover switch की मदद से रिवर्स और फॉरवर्ड चलाना सीखेंगे, जिसमें हमारा मेन पर्पस होता है कि पूरा का पूरा लोड रनिंग टाइम में दोस्तों रनिंग कॉइल पर ही रहे, नहीं कि स्टार्टिंग पर, चाहे motor रिवर्स चले या फिर फॉरवर्ड। अब यहाँ पर दोस्तों देखो wiring हम पहले सीखेंगे, उससे पहले दोस्तों आपको वायर्स को सीखना होगा। वायर्स के बारे में थोड़ा डिटेल से आपको जानना होगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये हमारे पास में एक चेंज ओवर स्विच है। ये दोस्तों आप motor के अकॉर्डिंग परचेज करें, जैसे कि तीन एच पी का motor है तो अप टू ट्वेंटी फाइव एम्पियर का आपको चेंज ओवर स्विच परचेज करना है। अब यहाँ पर दोस्तों चेंज ओवर स्विच के अंदर आपको इस तरह से नौ टर्मिनल्स देखने को मिलते हैं। इनके बारे में थोड़ा आपको डिटेल से भी समझाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों motor के अंदर से आपको छः वायर्स का आउटपुट देखने को मिलता है। दो हमारे पास रनिंग हो गए, दो हमारे पास स्टार्टिंग हो गए, दो हो जाते हैं दोस्तों हमारे पास में क्लच प्लेट वाले वायर, यानी कि सेंट्रीफ्यूगल स्विच वाले वायर्स। अब कई मोटर्स में ये वायर्स आपको पांच देखने को मिलेंगे और कई में देखने को मिलते हैं चार। तो वो किस तरह से होते हैं तो बिल्कुल कन्फ्यूजन में मत आइए, वो आपको आगे समझाएंगे। तो देखो motor से वायर निकल कर आए छः, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आइडेंटिफाई किस तरह से करना है, जो आपकी दो सबसे हैवी वायर्स है motor से बाहर निकलने वाली, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो ये दोनों सबसे हैवी वायर्स हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ये तो हो गई आपकी रनिंग कॉइल की। दो फ्लेक्सिबल वायर निकल कर आती हैं ब्लू कलर की जो आपकी क्लच प्लेट की हैं, और बची हुई दो वायर्स आपकी स्टार्टिंग वाइंडिंग की हैं। समझते हैं दोस्तों इन छह वायर्स के बीच का connection. आपको करना क्या है, दोनों क्लच प्लेट की वायर और दोनों स्टार्टिंग कॉइल की वायर, कोई भी तो एक क्लच प्लेट की वायर ले लीजिए, सेंट्रीफ्यूगल स्विच की वायर, और कोई भी एक क्लच प्लेट की वायर ले लीजिए और उन दोनों को एक साथ ज्वाइंट कर दीजिए। अब यहाँ पर दोस्तों इस तरह से मैंने एक ज्वाइंट कर दिया और इस ज्वाइंट को आपको टेप कर देना है। अब कई कंडीशंस में क्या होता है, इस ज्वाइंट के ऊपर एक वायर जोड़कर अंदर ही उसे बाहर निकाल दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों उसके बाद से motor से आपको पांच वायर्स का आउटपुट देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखो मैंने क्या किया, इस वायर को हम टेप कर देते हैं यहाँ पर, जो कि हमने एक क्लच प्लेट के वायर को और एक स्टार्टिंग कॉइल के वायर को हमने ज्वाइंट किया था। तो यहाँ पर दोस्तों टोटल वायर्स का हमारे पास में आउटपुट बच जाता है अब चार। यहाँ पर ये हो गया क्लच प्लेट का, ये हो गया स्टार्टिंग का, यानी कि ये दोनों स्टार्टिंग के वायर हो गए और यहाँ पर ये दोनों रनिंग के हो गए। अब बारी आती है दोस्तों इनके साथ में एक कैपेसिटर जोड़ने की, यानी कि कंडेंसर। यहाँ पर दोस्तों कंडेंसर आपको स्टार्टिंग वाले वायर्स पर जोड़ना है, यानी कि या तो इस वाले वायर पर लगा दीजिए जो एक स्टार्टिंग वाइंडिंग से बचता है, या फिर इस क्लच प्लेट वाले पर लगा दीजिए। यहाँ पर दोस्तों ये ब्लू कलर वाला हमारा एक 200 से 250 एमएम का स्टार्टिंग कैपेसिटर है, इससे दो वायरें निकल कर आती हैं। तो इन दोनों वायर्स में से कोई भी एक वायर या तो आप क्लच प्लेट वाले वायर पर लगा दीजिए, या फिर जो स्टार्टिंग वाइंडिंग से निकलता है ना एक वायर जो बचा था ज्वाइंट करने के बाद में, उस पर लगा दीजिए। तो मैंने क्या किया, कैपेसिटर का एक वायर जो क्लच प्लेट से वायर निकलता था एक बचा था उस पर लगा दिया ब्लू कलर वाले पर, और इसको हम कर देते हैं टैप। अब ये दोस्तों एक नॉन पॉलीमर कैपेसिटर है तो माइनस प्लस का कोई चक्कर नहीं होता।
इसके बाद से आपको चार फ्लेक्सिबल वायर लेनी है। यहाँ पर दो ब्लू कलर की वायर्स ली है मैंने, दो ब्लैक कलर की वायर्स ली है। ब्लू कलर्स की वायर्स को हम रनिंग कॉइल के वायर्स पर ज्वाइंट करेंगे और ब्लैक कलर की वायर्स को हम स्टार्टिंग कॉइल पर वायर पर ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों बहुत ही आसान प्रोसेस है। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ली मैंने दोनों ब्लू कलर की वायर। तो एक ब्लू कलर वाली वायर मैंने कर दी रनिंग कॉइल के वायर पर ज्वाइंट और दूसरी वाली कर दी मैंने दूसरे वाले रनिंग कॉइल के वायर पर ज्वाइंट, जो सबसे हैवी वायर्स हैं। यहाँ पर दोस्तों तकरीबन आप ढाई एम एम की कॉपर वायर इस्तेमाल करें रनिंग कॉइल के लिए, ज्वाइंट के लिए। अब यहाँ पर दो दोनों ब्लैक कलर की वायर लेते हैं, तो एक तो हमारे पास स्टार्टिंग कॉइल का वायर बचा हुआ है जो वाइंडिंग से निकल कर आता है, तो इस पर एक ब्लैक वायर हम यहाँ पर ज्वाइंट कर देते हैं। और यहाँ पर दोस्तों इसके बाद से हमारे पास में एक ब्लैक कलर की वायर बच जाती है जो हम कैपेसिटर से जो एक वायर निकलता है उस पर ज्वाइंट कर देते हैं। स्टार्टिंग कॉइल के वायर्स को ज्वाइंट करने के लिए आप एक एम एम की कॉपर वायर इस्तेमाल करें। इसके बाद से दोस्तों इन चारों वायर्स को हम टेप से कवर कर देते हैं। इसके बाद से हमारे पास टेप पे कवर कर देने के बाद में चार वायर्स का आउटपुट मिलता है, दो ब्लू और दो ब्लैक। ब्लू आपकी रनिंग और ब्लैक आपकी स्टार्टिंग। अब दोस्तों इन्हें हम इंसर्ट करेंगे changerover switch के अंदर। तो दोस्तों changerover switch के अंदर आपको दो होल्स देखने को मिलते हैं पीछे के साइड। तो यहाँ पर दोस्तों जो राइट हैंड साइड वाला होल है उसमें हम motor के वायर्स का आउटपुट डाल देते हैं और जो दोस्तों लेफ्ट हैंड साइड में इसमें इलेक्ट्रिसिटी का इनपुट डालेंगे। यहाँ पर दोस्तों राइट हैंड साइड की तरफ हमारे चार वायर्स का आउटपुट जो motor से निकलते हैं वो हमने changerover switch के अंदर लिया है और ये ब्लैक एंड रेड ये हमारी 220 वोल्ट मेन एसी इलेक्ट्रिसिटी के वायर्स हैं। अब changerover switch के टर्मिनल्स को आप समझ लीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों changerover switch के अंदर बीच में आपको तीन टर्मिनल्स देखने को मिलते हैं, ये ए, ये बी और ये सी। और यहाँ पर दोस्तों राइट हैंड साइड तरफ फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड और लेफ्ट हैंड साइड तरफ फोर, फाइव, सिक्स, इस तरह से टर्मिनल्स देखने को मिलते हैं। टोटल नो टर्मिनल है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर दूसरे वाले टर्मिनल को छठे वाले टर्मिनल से क्रॉस में जोड़ा हुआ है, यहाँ पर इस तरह से। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर पांचवें वाले टर्मिनल को तीसरे वाले टर्मिनल पर क्रॉस में जोड़ा हुआ है और पहले से, और यहाँ पर चौथे वाले टर्मिनल को एक वायर से जोड़ा हुआ है। अब यहाँ पर दोस्तों ये wiring आपको ऑलरेडी ही देखने को मिलती है, अगर नहीं भी मिलती है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। इस wiring के अंदर दोस्तों हमें एक एक्सटर्नल लूप लगाना होता है जो पहले से आपको दूसरे वाले पॉइंट पर टर्मिनल पर लगाना होता है। तो यहाँ पर दोस्तों एक वायर लूप आप ले लीजिए और उसे आप पहले से और दूसरे वाले टर्मिनल पर लगा दीजिए। जितना भी दोस्तों आपको ऑलरेडी wiring मिलता है इसमें लगा हुआ, उसमें दोस्तों ये वाला लूप आपको नहीं मिलेगा, तो ये वाला लूप आपको खुद से लगाना है। तो कई changerover switch में से दोस्तों ये तीन वायर्स का wiring भी आपको नहीं मिलता जो मैंने आपको पहले समझाया, तो आप इसे खुद से मैनुअली भी कर सकते हो, बड़ा ही आसान प्रोसेस है। अब यहाँ पर दोस्तों देखो मैंने एक तरफ से तो लूप को लगा दिया दूसरे वाले पॉइंट पर और एक तरफ से लगा दिया पहले वाले पॉइंट्स पर और इन वायर्स पर लगाकर इसे टाइट करके कंप्लीट कर देता हूँ। तो ये दोस्तों हो जाता है हमारा पहले से दूसरे वाला लूप कंप्लीट। इसके बाद से दोस्तों अब बारी आती है motor के रनिंग कॉइल के वायर्स को changerover switch के अंदर लगाने की।
तो यहाँ पर दोस्तों रनिंग के दोनों वायर्स हैं हमारे पास में ब्लू और स्टार्टिंग के दोनों हैं ब्लैक। तो यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, जो दोनों ब्लू वायर्स हैं उन्हें हम एक को जोड़ेंगे बी टर्मिनल पर, इस वाले पर, और एक को जोड़ेंगे सी टर्मिनल पर, यानी कि सबसे मिडिल में, यानी कि बीच में एक में रनिंग वायर लगाएंगे बी टर्मिनल पर और एक को लगाएंगे सी टर्मिनल पर। ऊपर ही ऊपर का ए टर्मिनल हम बिल्कुल एम्प्टी खाली छोड़ देंगे। इसके बाद से दोस्तों आपको दोनों स्टार्टिंग कॉइल के वायर्स को लगाना है। अब यहाँ पर दोस्तों जब हमने ब्लू वायर्स को लगाया ना, तो यहाँ पर कोई मेजर नहीं करता कि आप किस वायर को कहाँ पर लगाओ। कोई भी एक रनिंग कॉइल का वायर बी पर, कोई भी एक रनिंग कॉइल का वायर सी पर, इस तरह से लगाने हैं। स्टार्टिंग का एक वायर आपको पहले लूप पर लगाना है, यानी कि चाहे तो दूसरे पर भी लगा सकते हैं, और एक लगाना है आपको तीसरे वाले लूप पर, यानी कि दूसरे और तीसरे वाले लूप पर, इस तरह से लगा देना है आपको स्टार्टिंग कॉइल का एक एक वायर। हमारे पास स्टार्टिंग के दोनों वायर आते हैं ब्लैक कलर के, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखो एक ब्लैक वायर को लगाता हूँ मैं यहाँ पर तीसरे वाले लूप पर, जो कि हमारे सबसे राइट हैंड साइड की तरफ नीचे ही नीचे वाले टर्मिनल पर। देखिए जी हमने ब्लैक वायर लगा दिया यहाँ पर। लगा देने के बाद में दोस्तों इसे अच्छे से आप टाइट कर दीजिए। याद रखिए दोस्तों हल्का मत छोड़िएगा, टाइट कीजिएगा, वरना ये लूज रह के स्पार्क कर कर जल जाएगा। इसके बाद से दूसरा वाला वायर आपको या तो दोस्तों दूसरे वाले टर्मिनल पर लगा दीजिए, या पहले वाले टर्मिनल पर लगा दीजिए, या फिर चौथे वाले टर्मिनल पर लगा दीजिए, क्योंकि दोस्तों देखो wiring होने के बाद में वो वायर्स वहीं पर ज्वाइंट हैं, यानी कि ये आपको इस तरह से लगाना है कि जहां पर आप कंफर्टेबल रहो, जहां आपको लगाना ज़्यादा सुविधाजनक रहे। तो हमने स्टार्टिंग का एक वायर लगाया दूसरे वाले लूप पर, दूसरे वाले पॉइंट पर, और एक लगाया हमने तीसरे वाले लूप पर, है ना, तीसरे वाले पॉइंट पर। इसके बाद से दोस्तों अब बारी आती है इलेक्ट्रिसिटी के वायर्स लगाने की। तो इलेक्ट्रिसिटी का एक वायर तो देखो दोस्तों आपको लगाना है ए वाले पॉइंट पर, जो सबसे मिडिल में सबसे टॉप पर है, यानी कि बीच में ए बी सी जो वाली लाइन है उसमें सबसे ए वाले पॉइंट पर आपको मेन इलेक्ट्रिसिटी का एक वायर लगाना है। दोनों में से कोई भी एक वायर लगा दीजिए, यहाँ पर फेज और न्यूट्रल का कोई लफड़ा नहीं है, कोई चक्कर नहीं है, तो कोई भी वायर आप कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो एक लगा देते हैं हम ए पॉइंट पर, जो कि सबसे मिडिल में है। तो चलिए दोस्तों एक वायर हम यहाँ पर ए पॉइंट पर लगा देते हैं। और दोस्तों दूसरा दो आपको वायर है वो आपको लगाना है यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर, जो कि आपका पांचवें नंबर वाला पॉइंट है। यहाँ पर दोस्तों हम एसी इलेक्ट्रिसिटी के सेकंड वायर को, ब्लैक वाली वायर को हम पांचवें वाले पोल पर, यानी कि पांचवें वाले टर्मिनल पर लगा देते हैं। आप इसे तीसरे वाले नंबर वाले टर्मिनल पर भी लगा सकते थे, क्योंकि एक जंपर वायर पांचवें वाले टर्मिनल से तीसरे वाले टर्मिनल पर जाता है, तो सेम कंडीशन रहेगा। तो दोस्तों मुझे कंफर्टेबल रहा, मैंने पांचवें वाले पर मुझे ज़्यादा ठीक रहा तो मैंने इस पर लगा दिया। इसके साथ में आपका wiring और connection completely change over switch के अंदर कंप्लीट हो जाता है। इसे दोस्तों अब हम टेस्टिंग करेंगे और इलेक्ट्रिसिटी की वायर्स मैंने इलेक्ट्रिसिटी में लगा दी हैं। अब यहाँ पर दोस्तों उससे पहले मैं आपको इसका एक wiring diagram दिखा देता हूँ। देखिए जी, ये इसका कंप्लीट wiring और diagram है। इसे आप सेव कर लीजिए, ये आपके फ्यूचर में काम आएगा और काफ़ी आपके लिए नॉलेजेबल रहेगा।
अब यहाँ पर दोस्तों इसे हम कंप्लीटली एक बार टेस्टिंग करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देखो हमने इलेक्ट्रिसिटी के वायर्स लगा दिए हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले हम इसे लेफ्ट से राइट हैंड साइड की तरफ घुमाते हैं changeover switch को। ये हमने किया motor को स्टार्ट, तो motor हमारा घूमने लगा। देखते हैं ये किस साइड घूम रहा है, ऑफ होने का वेट करते हैं। तो ये दोस्तों घूम रहा है कुछ इस तरह से, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज। ओके, तो यहाँ पर दोस्तों अब इसे हम राइट हैंड साइड की तरफ, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ घुमाते हैं changeover switch के बटन को। ठीक है, तो ये motor हमारा फिर से चलने लगा। यहाँ पर दोस्तों इसे ऑफ कर देते हैं, बीच में हमारा changeover switch ऑफ रहता है। तो अब motor हमारा चल रहा है कुछ इस तरह से, यानी कि जैसे कि हमारा घड़ी घूमता है, यानी कि क्लॉकवाइज। तो इस तरह से दोस्तों आप एक single phase motor को changeover switch की मदद से रिवर्स और फॉरवर्ड चला सकते हैं। ये है आपका कंप्लीट वीडियो। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज को बांटने के लिए अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर से प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक लेटेस्ट वीडियो के अपडेट में आपको सबसे पहले। धन्यवाद।